बरसात के मौसम में आंखों की संक्रामक बीमारी आई फ्लू तेजी से फैल रही है। राजनांदगांव जिले में भी उसका असर देखा जा रहा है।
बताओ।
सो के उठे हो, मुँह धो हो, आँखी ला लग रहे हो, लग रहे हो, बस थोड़ा थोड़ा कहीं धुले जैसे गड़े जैसे चुभे असन लगे है। तब से ना परेशान है, सर ला नीचे नहीं करन देते, मुँह दर्द देते, एक कन ऐसे देखन नहीं दे, तब से मैं निकले से नहीं हूँ। घी ला तीव ला वही ला डाल डाल के अंदर ही में हूँ।
अस्पताल गए हो?
अस्पताल नहीं गए हूँ।
तो का खात हो? बस वही लगा हो।
खा खाली घी और गुलाब जल और आँखी थी।
कितना दिन हो गए?
आज पांचवा दिन है।
कतिक जन है आपको?
और ये लड़का वाला भी चारों झन ला है, तीनों झन ला, एक माँ सब कुछ हमारे यहाँ।
पाँच दिन से हमन ला आँख में एकदम दर्द है, अच्छी आ जाते एकदम बहुत ज़्यादा जलन होते है। बस पाँच जन ला।
कतिक जन रहे थे? कुछ दवाई ववाई ले तो?
नहीं।
हॉस्पिटल गए रहे हो?
आओ।
हॉस्पिटल में का बोलते?
और दवाई लिख के दे है, तेला ड्रॉप लेके डाले हैं बस।
कतिक दिन हो गए ड्रॉप के इस्तेमाल करो?
पाँच दिन।
कुछ आराम हो तो?
नहीं।
प्रदेश भर में आई फ्लू के लगातार मरीज बढ़ रही हैं। राजनांदगांव जिले के शासकीय मेडिकल कॉलेज अस्पताल और जिला अस्पताल में रोजाना आई फ्लू के मरीजों की संख्या बढ़ रही है। स्कूलों और शैक्षणिक संस्थाओं में भी अलर्ट जारी कर दिए गए हैं। स्वास्थ्य विभाग व जिला प्रशासन द्वारा किया गया है और इसके लक्षण दिखाई देने पर तत्काल इलाज कराने की सलाह डॉक्टरों द्वारा दी जा रही है। जिले के प्रमुख चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर ए.के.बंसोड ने बताया कि राजनांदगांव जिले में भी आई फ्लू के मरीज बढ़ रहे हैं। जिले में सभी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, जिला अस्पताल, मेडिकल कॉलेज में इसकी जांच की जा रही है।
हाँ, ये कहना सही है कि वर्तमान में जो है वायरल कंजक्टिवाइटिस जो है वो पूरे राजनांदगांव के बहुत सारी जगह में फैला हुआ है और ये एक वायरल चीज़ है जो दो तीन दिन में ठीक हो जाता है। वैसे भी हमने अवेयरनेस हेतु पूरे जो है टीएल के बैठक में समस्त अधिकारियों के को इन्फॉर्म कर दिया है। डीओ साहब को भी इसमें समस्त स्कूलों में जो है प्रचार प्रसार के लिए ले, लेटर जारी कर दिए हैं। साथ ही साथ जो है बैनर पोस्टर के माध्यम से जो है ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट और अन्य विभागों के मदद से जो है ये हम पूरा प्रचार प्रसार कर रहे हैं। इस बीमारी में जो है ज़्यादातर जो है वो एक तो कल कंजक्टिवा जो है लाल हो जाता है, आँख से आंसू निकलती है और आँख में खुजली होती है। प्रिवेंशन के तौर पर यह है कि हम आँख को रगड़े मत, आँख को छुए मत, हाथ हाथ को जो साथ साबुन से धो के छुए, रुमाल वगैरह को इस्तेमाल ना करें। और यदि किसी को भी ज़्यादा तकलीफ होती है, वैसे तो हमारे ज़िला में हमने बत्तीस टीम बनाई हुई है और हर पीएचसी हर सीएचसी पे जो है हमारे ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट और मेडिकल ऑफिसर जो है अपनी सेवाएं दे रहे हैं। साथ ही साथ जो है जिला अस्पताल में जो है और मेडिकल कॉलेज में भी सेवाएं जारी है। तक राजनांदगांव जिले में जो है एक हज़ार तिरासी के कंजक्टिवाइटिस का जो है हमने रिकॉर्ड किया हुआ है, जो ब्लॉक वाइज वगैरह भी है और डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट का कंपाइलेशन भी है। हाँ, काला चश्मा का उपयोग कर जरूर करें इसमें, और ज़्यादातर यदि हो सके तो आइसोलेट ही रहें, क्योंकि आइसोलेट रहने से क्या है कि दूसरे को इन्फेक्शन नहीं होगा।
सभी बीएमओ को आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए हैं। कहीं बड़ी जगह पर अगर ऐसे मरीज मिलते हैं तो तत्काल इसका इलाज के लिए टीम गठित कर दी गई है। अगर इसके गंभीर लक्षण दिखाई देते हैं तो लोग नेत्र विशेषज्ञ के पास जाकर इसका इलाज कराएं। इसमें एक टीम गठित की गई है जिसमें डॉक्टर, दो असिस्टेंट की नियुक्ति की गई है। राजनांदगांव जिले में 1083 आई फ्लू के मरीज मिल चुके हैं।